सातना शिरी वाहिगुरू सहिवजीयो नीच जात हर जबतेया उतम पदवी पाए पुछों बिदर दासी सुतया किसन उतरया कारजिस जाए हर की अकाथ कथा सुनो जन पाई जित सहसा दूख पूख सब लह जाए परम सन्मानियो गुरू गुरू खालसा सा संगजी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फते चाल रहे लड़ी वार परसांग तन तन शिरिगुरू नानक देव साहब जी माराजी दे अध्याए इकवंज में विच अज आपां साल सराय जोरी दा परसांग सर्वन करांगे आओ बड़े प्रेम नाल इह परसांग सर्वन करिए कौडे राखिषदाव दार करके शीरी गुर नानक देव जी अग्ये चल पे जित्ते सारे ही बहुत पे आनक जंगल सी अधे नेडे नेडे कोई पेंड़ जा नगर नहीं सी ओ थे हौली हौली अग्ये चल दे गए ओसे वेले मरदाना कैंड लगा हे ब्रभू जी मेनू पोखने बहुत सताया है कई देन बीद गए हन पोजन नहीं चाक्या है मैं एक पेर भी अगे नहीं चाल सकदा नेडे कोई नगर नहीं दिसदा अधे जंगल बहुत पारी है एह सुनके गुरु जी बोले तीरज रखो नेडे ही एक नगर है इस तरह परचा के अगे चल पए सारा जंगल पार कर लिया तेन कोहा ते एक सुहावना नगर पाई मर्दाने नू गुरु जी ने वखाया गुरु जी ने केहा बड़ा सुंदर शहर है अते बड़े उच्चे उच्चे मकान हान चलो उथे पोँच के पोजन चाक दे हां मर्दाना ए सुनके बोलया हे गुणा दिखान प्रभु जी मेरा सुरीरता हुण बलहीन हो गया है मार के किसे था प्यार हे हर तरह नाल निर्ना करके हुण मैं जानया है खुदाने हुण मेरी मौद कर जती है अते जगत विच जीवन दी डोर टुट गई है जे नगर आगया ता उते की होना है मेरे पले ता कोई पैसा नहीं है पैसे लए बगयर कोई पोजन नहीं देवेगा मैं शेयर विच पोजन के में खाल लवांगा जद गुरुजी ने मरदाने देश अब सुने ता उसे वेले अपने पैरा लागे रेदनों फरोलेया उस मिटी विचों एक अधबुत लाल निकलेया जिस दी शोबा अते चमक विशाल सी गुरुजी ने केहा इह लाल लवो अते अपनी गांड नाड बानलो हिर्दे विच तीरज तरो ते शैर विच चले जाओ थोड़ा ही रस्ता है शैर बिलकुल नेड़े ही है मरदाने ने कहा इह पत्थर किस काम है इस दा किसे ने कुज नी देना जे पैसे कोड होण ता जो चाहां सो लेलवां इसनो पले बनन नाड पोखनी हाट जानी जाद हाथ विच लेंदा हाँ ता पोजन प्राप्त नहीं हुंदा है गुरू जी ने कहा शैर नेड़े ही है और थेस्दी कीमत परगठ होवेगी तेन कोच आठ चालके चले जा एंजती रज़ देके किरपालू गुरू जी चाल पे पाई मरदाना आतलज़ित हो गया हिरदे विच बड़ा खेज़दा है पर मुँ विचों कुझ नी बोलदा है बेदी कोल दे दीपक हौली हौली चलके शैर दे नेड़े पहुंच गए एक रमनीक द्रख्त वेक के गुरू जी उस दे हेठां बैठ गए तद पाई मरदाने ने कहा जिमें तुसी केंदे हो ओस्तरा ही मैं कम करदा हां जेस चीज नो तुसी लाल कहके मैंनो दिता है इस नल होन केड़ा कम होवेगा गुरू जी ने परसन होके अपने मुखार बिंतों कहा इस नगरता ना जान दे होके नहीं पाई मरदाने जी ने कहा हे प्रभू जी ना वेच की रख्या है मैंनो होन पोजन खान देऊंगे के नहीं जेस वीदी अनुसार काम करना है ओता मैंनो दस दे नहीं गला करते हैं ही देन बतीत कार रहे हो सुखा देकार गुरू जी दसन वास्ते बोले इस शैर दा ना विशंबर पूर है नगर दा कोई ना भी होवे मेंनो ता होन बहुत पोखल लगी होई है थकावट नाल मेरा स्रीर निर्बल हो गया है मैं नगर विच किस तरह पहुंचांगा किरपाने दे गुरू जी हस पह अते फिर उसनो इस तरह केहा नगर विच जाओ ते उथे जाके किसे चंगे जोरी दी पाल करो उस पाज जाके एह लाल वेच देओ एस उनके पाई मरदाना दुरूत नगरवाल चला गया जाके एक जोरी नो विखाया उसने तेन तामवेदे पैसे उस दा मौल सुनाया पाई मरदाने ने मानवेच विचार कीती के होर मरद ता इस लाल दा अपार मौल केंदे हन इसलई उस जोरी नो केहा मैं पुछके आओदा हां मेरे साथी बार बैठे हन लाल अपने पास लेके उत्थे आगया जित्थे सुखा दी रास पाव गुरू जी बैठे सन दे के हा एक जोरी इसनो विख के बोलिया इस लाल दा मौल तेने तामवेदे सिके हन इस उनके गुरू जी ने के हा मरदाने एठेक सालस राय नम्मी जोरी है उस दे कार जाओ उसनो लब के इह लाल देओ जो भी उह मुल देवे उह लेके आ जाओ इह सुनके फिर नगर बेच चला गया ते शादा कार लब दा फिर दा सी जाद उसनो किसने कार बरे दस्या ता उस दे दरवाजिया के खड़ा होके उच्ची दिती शाद नो बलाया शाद ने उस दी वाज सुनके अपने एक निजी सेवक नो पे जा कौन है उस पसों जाके पुछो सेवक ने पाई मरदाने दे नेड़े आके किया कौन है तूं अते कितों चल के आया है उसनो मरदाने ने ए बचन कहे सौदा वेचन दी अभी लाशा लाके आया हाँ एक आक एक अरदे अंदर चला गया अते शाद नो लाल देके बखाया शाद ने जद लाल अपनी अखन अल वेखया तां बहुत खोश आया लाल उते जड़े अखर लिखे होई सन और नो पढ़के असल गल समझ गया शाद बड़ा तर्मीयत चत्रसी विचार करके उसने कहा एस उते लिखया है के जड़ा इस लाल नो वेखे ओह वेखन दा मुल सौ सौने दे सिक्के देवे मुल मैं इस दा बाद विच करांगा पहला तुसी इस लाल नो वेखन दा मुल सौ सौने दे सिक्के लेलवो पाई मरदाना सोने दे सौ सिके वेख के बड़ा परसान होया फिर नगर विचों बार आ गया अते गुरु जी ने मरदाने नु वेख के ए बचन किता हे मरदाने किन्ना मुल ले आंदा है पाई मरदाने ने गुरु जी दे नेड़े बैठ पूरी विथा सुनाई बड़ा बड़ा शाह है अते सुवादा बड़ा पला है सौ सोने दे रुपए हीरा वेखन दे देते हन मुल पुछन लई ओ थड़े पास आवेगा जिनने वैसे ले हन ए मैं तो अनू दस देते हन ओने ही लेके आगया हाँ कोई देर नहीं किती है गुरु जी ने एह सुनके कहा फिर शाह दे पास जाओ उसनू पुछो के एतन केहा देता है मरदना फिर नगर वेखा गया ते आके शाहनू पुछा एह रुपए केहे देते हन एह सुनके शाह ने केहा एह प्राणाचारी दे तोरते देते हन इस तरह लाल दे उते लिखिया है के लाल विखन दा मुल सौर पई ये है होर कीमत जो कहे ता मैं देवां लाल तो अनू मुल दे के ही लवाँगा एगल सुनके पाई मरदाना वापस गुरुजी दे पास आ गया एतन उसने प्रोणाचारी दे तोरते देता है लाल दी असल कीमत देनी ओ मन गया है गुरुजी कहन लगे वेचिये के नहीं लाल दी कीमत अपने मन विच सोचो मरदाना कहन लगा मैं की जान दा हां तुसी आप ही करो जमें तुसी अपने शुब मन विच जान दे हो गुरुजी ने कहा ए लाल नहीं इसनो करतार दा नाम पछाणो चाहो ता अपने पास रख लो चाहो ता इस दा वो पार कर लो पाई मरदाने ने कहा हे प्रभुजी मैं इसनो नहीं वेचांगा जेड़ा दोमा जुगां विच मेरे लिए सुखदायक है गुरुजी ने कहा जे लाल वेचना नहीं ता इस दी कीमत मोड़ देओ उसका अरजा के लाल लेलो ए सुनके फिर मोड़न चला गया अते सारी रकम शाह नो दे देती साड़ा लाल मोड़ देओ बहुत खोश आया मरदाना फिर नगर तों बाहर आ गया गुरुजी नो मिलके कहा हे प्रभुजी शाह ने मेनू तान भी दे दता है अते लाल वी मोड़ दता है मेनू ए दे के उसने मिठे बचन कहे हन होन तो अड़ी जिमे आ गया होवे ते में करां में होन बहुत थाग गया हां मुड के नहीं जावांगा गुरुजी ने कहा लाल नो अपने पास रखो ते तान जिसदा है उसनो दे देओ जे लाल वेचांगे ताद ही तान लवांगे जे नहीं वेचना है ता तान के इस तरह ले लिए पाई मरदाना फिर शाद पास तान लेके गया पर शाद तान लेंदा नहीं सी अटे ए गल कहरे है सी जो कुछ लाल दे उत्ये लिखिया है मैं ता ओह कुछ देता है इस तरह सी अपने तरम दा पालन कीता है जे मैं तान वापस ले लेनदा हां ता मेरा तरम जन्दा है अज यही गल मैं कदे नहीं करांगा ए तान तो अड़ा है इसनों वर्तो जमें तान तानु जंगा लगदा है ए सुनके पाई मर्दाना फेर गुरुजी दे पास आ गया गुर्णानक देवजी रख दे नहीं सी अते जोरी तानवापस नहीं सी ले रहा मरदाने नू सत वार बार बार जाना पया ते ठक के ओ बहुत व्याकुल हो गया एक पोख अते दूसरी पारी थकावट मरदाना बड़ा खेज गया अते उस ताननू जोरी दे कर सोट देता शान ने फिर मानवेच विचार किती एहे लाल मैं बड़ा अदबुत अते अस्चर्ज वेख्या है जीना दे पास लाल है ओ तानराशी नो नहीं ले रहे हैं ओना दे जरूर दर्शन करने जाई दे हैं अजे हे केडे शुब व्यक्ति हन जिना ने लोब नू ही त्याग देता है इहे कह के उसने मिठे पोजन त्यार करवाए जे में उस दे पाग जाग पई होन पहला एक सेवक नू गुरु जी दे पास पेजया अते उसनू केहा उना नू जान ना देना रोग के रखना है तान के मैं उना नू मिल सकां फिर साल सराय कारतों पेट लायके गुरु जी वाल चल पया गुरु जी दे सुहावने रूपनू उसने दूर तोही वेख लेया पाई मर्दाना लज्जित होके बैठा सी उसने सिर निवा किता सी अधे कुझ नहीं सी बोल रहा पोखतों आतर होके खेज के चोपचा बैठा सी सारियां गल्ना आपने मान ही मान विच जार रहा सी आपने अंदर गिंटियां विचार रहा सी पर गुरु जी दे डर करके कुझ नहीं सी बोल रहा उस समय उते साल सराय पहुच गया अते अरसीले पोजन गुरु जी दे अगे राख देते हाथ जोड के मथा टेक के सारे नू सुना के एकल कही एत अनत वाड़ा है इसनू वापस लेलो किरपा करके सानू अपने तरम दी पालना करन देओ पाव मेरा तरम रख लो गुरु जी ने कहा जे हीरे नू वेचिये ताद ही अपने हथा नाल तान नू लगिये जे ना वेचिये तान के में रख लिए इसलिए इह तन अपने पास रखो गुरु जी दे दर्शन करके साल सराइदे सारे परम मिट गए हते बचन सुन के मन निर्मल हो गया उसने गुरु जी नू पूरण संत रूप जान लिया जीना दा मुखार बिंद अत सुन्दर सी कैन लगा मैं बहुत के मैं निहाल हो गया हां मैंनो उपदेश वास्ते अपने बचन सुनाओ हे किरपालू जी तुसी सारे गुणा दी खान हो शान उपदेश देन हेत जगद इश्वर पाव गुरु जी ने ए शब्द बोले जे लाली कठे करके अपने पास रख लवे ता ओहो लाल किसे काम नह नहीं हो दे अते अना नाग कोई कारज भी नहीं संवर्दा एक खान पीन बेच भी नहीं हो दे कपड़ा जिमें ठंडनों हटा नहीं सकदा मनुक एह पत्थर जाती दे लाल सुन्दर दिसन करके अपने पास रखदा है अते हंकार करके अपने अपनु शाह कहोदा है पर सचा लाल तां करतार दा नाम है जिसनु एह मिल जान्दा है ओह निहाल हो जान्दा है लाल अमोलक तां अपनी आत्मा है जिसनों मनुक पर्खदा नहीं है अपना नीजी इनादपुल आके कश्टां विच प्या है साल सराय पुछन लगा तुसी कौन हो अते केडा तो अड़ा देश है ये सांत जी किते जाओगे अते तो अड़ा ये पेख किस तरह दा है खाट दर्शन में साब विख्या है पर तो अड़े निराले पेश बारे कुछ पता नहीं चलदा ये सुनके गुर नानक देवजी ने बचन उचार है नाम साड़ा नानक निरंकारी है देश साड़ा एकंकार है अते तानो ते पेश वी ओना दाही तार्न किता है एस तरह दी बाणी सुनके सालस राई ने गुरुज दे चर्ना नुँ फड़न दा मन बनाया जे तुसी एकंकार वेख्या है मेनु भी वखा के शोक रहित करो मैं होन तो अड़े चर्ना दी शर्न विच आया हाँ फिर गुरुज ने कहा कई पखंडी हन जो नाम अंदर कदे लीन नहीं हुंदे अते कई स्वामी दे पैरा नाल जुड़े रेंदे हन बन्दा ओह कुछ पौंदा है जेडा के पहला तो ही लिख्या हुया है हे नानक तुँ अपनी जीव नाल प्रबुदे नाम दा उचार्न कर गुरुज जी तो मिठे बचन सुनके सालसराय दा मान दीन हो गया आते केहा मैंनू होन अपना नीजी उपदेश देओ जिस नाल मैंनू शुब गती प्राप्त होगे सोने दे सिक्के लेके मैंनू निहाल करो हे किरपालू जी तुसी पूरण सांत हो गुरुज जी ने कहा एस अड़े किसे काम नहीं ए तान तो अड़े करावेच ही शोबदा है साल सराय ने कहा जे तुसी तानू होन नहीं लोगे ता मैं एहे पूजन अपने मुख वेच नहीं पावाँगा एस उनके पाई मरदाना चोपरे हा पर पूजन दियां गिंतियां कई परकार विचार है असी गुरुजी एहे पूजन लेलें अते फिर मेंनू देजें तांके मैं पालवां मैं पुख अते थकावट नाड बड़ा आत्र हो यहां पूजन चाके आपने आपनू त्रिप्त कराँ शिरीगुर नानक देवजी जेड़े के किरपाने दानहन सालसराय दी गती वास्ते पोजन दे विशे उत्ते आपने बचना दा उचारन किता सालसराय दे नाड जेड़ा सेवक आया सी गुरुजी दे बचन सुनके उस दा मन निर्मल हो गया उसने उठके डंडोत बंदना किती शेरन शेरन कैके गुरुजी दे चरना दे टैपया ते पागावाड़ा हो गया मैं तो अनुपरमेशर जान लिया है दीन देयाल तो अड़ा नाम है आगनाल साड़ रही जगत नूँ तुसी बचोंदे हो आपना तरम समझ के आपने सिख नू संबाल लो ए सोनके गुरुजी उसते द्याल हो गया अते उस दे जागविच जनम मरंदे चक्कर खतम कर दते फिर गुरुजी ने एक शबद दी बाणी कही जिसनों सोनके शाद मानविच भी मुक्ती दी इच्छा पैदा गई गुरुजी दे बचन सोनके सालसराई ने अपने हिर्दे विच विचार कीती के एता परमेशर दे अवतार हन जीना दे बचन सोनके दास दे चाट दुख सुखा दी रास पाव गुरुजी ने दूर कर दते हन ओसे समय दीन मस्कीन हो गया अते मानदा मान त्याग दता अते उठके गुरुजी दे चर्ण कमला ते बंदना कीती मेरी भी होन गती करो तुसी मुक्ती दाते दा रूप हो सालसराई ने केहा जगत बंदना तो शुटकारा करो तो अड़ाना पतित पावन है शर्ण पएदी होन लाई रखो तो अड़े वरगा मैं अज तक कोई नहीं वेख्या गुरुजी ने केहा एक काम करो अपने दास दे चर्ण फड़के बंदना करो फिर तेरी गती हो जाएगी जग विच ओन जान दा चकर मिट जाएगा एस ओन के सालस राइने आपने दोमे हाथ जोड़े अते अपने नोकर दे पैरा ते मथा टेक्या फिर दीनता नाढ गुरुजी नु केहा ए जो मेरा नोकर है इस दी बुद्धी स्रेष्ट है इस विच संतावाले सारे गुणहान अते करम तरम विच एह विलखन है फिर आप जी दी किरपा होई बंदना करन जोग हो पले अते सुहावने हन होण जे कुत्ते दे पैरी भी मेंनू पाओ ता मैं ओसे विले तो आड़ी आग्यादा पालन करांगा सालसराय दे एह बचन सुनके कमल वरगे मुखडे वाले पाव गुरुजी बहुत परसानों होए याते केहा तेरे सब बंदन कटे गए हन एक निरंकार नू साधा बंदना करो हिर्दे विट सारे परम दूर करो एस उनके सालसराय ने डंडोत बंदना किती बड़े प्रेवे चाह के गुरुजी दी उस्तत करन लगा शिरी नानक किर्पा निधान स्वामी हन अंतर जामी तिनना लोकां दे मालक हन आपने सेवकानों सोख देन वाले हन अते वैरियां दा नाश करन वाले हन तो अडा दर्शन मो रूपी निशाने नू विन्नन वाला तीर है तुसी महराज देवत्यां दे मालक दे मालक हो तुसी सदा अजित हो पर आपने दासा देवास हो गुरु जीने सेर उत्ते डेड़ गाईदा चीरा बन्या हया सी ओसे वळे लाके सालसरायनु देदता जद सालसरायने ओह पगड़ी अपने सेरते बद्धी ता चाटोस दे कपाट खोल गए ग्यान दे अनाद वेच संपूरन होया ते केसे होरनु मनना उसने चाट दता शीरी गुर्णानक देव जी दी किरपा नाड ओह त्रोंत ने हाल हो गया विशाल प्रेम नाड पार गया अते शबद करके गुरु जी दी उस्तत उचारी फिर सालसरायने बेंती किती हे करतार जी कच्चा रांग उतार के पक्का रांग जाड देओ सालसराय वलों कही गई उस्तत सोन के गुरु जी बहुत परसान होये परसान हो के उसनों गुर्मक दी पदवी बक्षी जिसनों गुर्मक पदवी बक्ष दे सन ओ सिखी दा परचारक बन जान दा सी सारे नगर्दा पूजनिक बन गया फिर गुरु जी ने मुक्तों बचन कहे जा तक जीवो ता तक इह पदवी अपने पास रखो अते सिखी दा परचार करो पर अपने मरंतों बाद आपनी संतान नू इस पदवी ते ना बठोना बाद विच तो अटा दास इस मंजी दे बैठेगा अते दूसरे होर किसे नू नेडे ना उन देओ पहला आसी मंजी इसनू दिती है क्योंकि तेरे तो पहले इसने शरन फड़ी सी इह दास संसारक मर्यादा प्रेम प्यार्दी होवेगा इस करके तेरे पसों इस दा सदकार करवाया है तो अटी उमर बड़ी थोड़ी है इह दो साल अते सात महिने ही रिंदी है तो अटे दास दा हिर्दा संता समान है अते विशाल चत्र है फिर गुरु जी ने पाई बाला जी नू कहा मरदाने नू बहुत पोखतां कर रही है इसनू पोजन देओ ताके छाक के त्रिप्थ होगे गुरु जी दा बचन मान के पाई बाला जी ने पाई मरदाना जी नू पोजन देता पाई मरदाना जी पोजन छाक के त्रिप्थ होगे साल सराई ने फिर गुरु जी दे पास बेंती किती ते गुरु जी नू अपने कार लागया कई देन उस नगर बेच मुक्ती दाते ने निवास किता सो साल संगर जे थे शिरी गुरु नानक परकाश किरांथ दे पहले आद दा एक वंजवा आद आद आईस माप सुनदा है जी पर सांग सुनो दे होई हो या अनेक पुलना चुका दी किमा बख्षनी जी दा सुनवा गया दे ओ वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की वाते है